So what's up guys, this is Varun Agarwal, you are watching Dynamic Info. Let's start the video. आज हम बात करेंगे ऐसे टॉपिक के बारे में, एक ऐसे विषय के बारे में जिस विषय को लेकर हमारे देशवासियों ने, हमारे इंडिया के जो भारतवासी हैं, उन्होंने पहले भी कई बार आवाज़ें उठाई हैं, लेकिन आज जब देश हमारा बद से बदतर हालत में जा रहा है और देश के ऊपर जो देश के दुश्मन हैं वो हमला कर रहे हैं और देश को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, इस घड़ी में हमको देश को सहारा देना होगा अपने तरीके से और हमें जो हमारा जो इन्वेस्टमेंट है जो हम देश के खिलाफ करते आए हैं आज तक, हमें उस इन्वेस्टमेंट को रोकना होगा और हमें वही इन्वेस्टमेंट देश में लगाना होगा। हम बात कर रहे हैं चाइनीज़ प्रोडक्ट्स के बारे में, चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करने के बारे में और चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बैन करने के बारे में। चाइनीज़ प्रोडक्ट्स जिनका अस्तित्व आज के समय में हमारे जीवन में तकरीबन 80% तक है, यानी कि हम अपना ज़्यादातर समय चाइनीज़ प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल में करने में निकाल देते हैं और चाइनीज़ प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं अपने पूरे डे टू डे life में, जो कि काफ़ी सोचने वाली बात है और जो कि नहीं होना चाहिए था। आज हम एक इंडिया के भारतवासी हैं और हमें ये हक है कि हम अपने इंडिया का सामान यूज़ करें, ना कि किसी दूसरे देश के सामान पर डिपेंडेंट रहें। आज चाइना का एक अखबार है जिसका नाम है ग्लोबल टाइम्स, उसने अपने अखबारों में ये छापा है कि इंडिया में चाइनीज़ प्रोडक्ट्स बैन होना नामुमकिन है क्योंकि इंडिया में लोगों को सस्ती और टिकाऊ चीज़ें पसंद है। और अगर चीन का ये अखबार यानी कि ग्लोबल टाइम्स आज ये सब कह पा रहा है तो उसमें भी कहीं ना कहीं थोड़ी गलती हमारी भी है। आज जो हम चीन के सामान ख़रीदते हैं, यानी आज जो हम चाइनीज़ प्रोडक्ट्स ख़रीदते हैं, उनका रेवेन्यू सीधा चीन को जाता है और चीन उन्हीं रेवेन्यू को, उन्हीं पैसों को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता है लड़ाइयों में, जंग में, यानी कि इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल करता है, जिसका पुख्ता सबूत है एलईसी पर हुआ वो इंसिडेंट जिस पे हमारे 20 जवान शहीद हो चुके हैं। यहाँ पर हमारे इन 20 जवानों की शहादत बर्बाद नहीं जाएगी। भारत सरकार, हमारा जो भारत का डिफेंस सिस्टम है, ये सभी इस फिराक में लगे हैं, इस कोशिश में लगे हैं और ये ज़रूर इस बात का बदला लेंगे, हमारे 20 जवानों की शहादत का बदला लेंगे। और हमारा एक देश के नागरिक होने के नाते, एक भारतवासी होने के नाते हमारा भी एक कर्तव्य बनता है कि हम भी अपने 20 जवानों की शहादत का बदला लें हमारे तरीके से। आज अगर हम इस चीज़ को और ऊपर ले जाते हैं और, और हम इसको आगे बढ़ाते हैं, इस मुहिम को हम और आगे बढ़ाते हैं, तो कहीं ना कहीं एक वक्त ऐसा आएगा जब चाइना को एक मुंह तोड़ जवाब मिलेगा और चाइना को समझ में आएगा कि इंडिया ना कभी किसी के सामने झुका है, ना कभी झुकेगा। और इंडिया के अंदर रह रहे तकरीबन 130 करोड़ देशवासी ना कभी किसी देश के ऊपर डिपेंडेंट हुए हैं, ना कभी आगे होंगे। तो ये हमारा एक मुहिम है जिसमें हमको आगे बढ़ना है और देश का साथ देना है, देश की भारत सरकार का साथ देना है और हमें चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को ही नहीं, चाइनीज़ ऐप्स, चाइनीज़ ब्रांड्स के जो कपड़े आते हैं और भी एसेट्रा जो चाइनीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स आती हैं, इन सभी को बैन करना होगा, इन सभी को बॉयकॉट करना होगा। बाकी let me know कि आप क्या सोचते हो इस बारे में, आपका क्या विचार है boycott china को लेकर और आप कैसे चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बैन कर रहे हो, किस तरीके से आपका वे क्या है चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बैन करने का। और इसी के साथ अब हम आपसे मिलेंगे कल, तब तक के लिए take care of yourself and take care of your family. मैं बस इतना कहना चाहूँगा, जय हिंद, जय भारत, अपना भारत महान है, चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बैन करें, चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करें और हमारे देश का साथ दें। और एक देशवासी होने के नाते आपको गर्व होना चाहिए कि आप इंडिया के एक निवासी हैं।